प्रॉपर्टी के अगर मैं बात करूँ तो प्रॉपर्टी में सिर्फ और सिर्फ हमारे घर हमारी गाडिया तो नहीं आती प्रॉपर्टी तो वो भी है जो हमें हमारे देश से विरासत की तौड़ पर मिलती है यानि बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स, हमारे मॉनुमेंट्स, हमारी काल्च्रल साइट्स, सारी के सारी हमारी हेरिटेज साइट्स heritage sites बरबाद हो जाती हैं जंग के situations में और जब ये बात बड़े-बड़े देशों ने realize की तो formation हुआ एक organization का जिसे हम जाते हैं UNESCO के नाम से जिसका काम है basically हर heritage site को पूरे world के अंदर protect करना और protection ना सिरफ armed conflict से यानिकी war situation से बलकी deliberate destruction से, climate changes से, economic pressure से, हर तरह के एक change से protection प्रोटेक्शन प्रोवाइट करना Well UNESCO एक बहुत ही मज़ेदार agency है एक तरी बड़ी organization है जिसकी 193 countries members है In fact, उसका headquarters पारिस के अंदर है और ये बहुत बड़ी scale पे काम करती है क्योंकि आप हैरान होंगे जानकर कि इसके अंदर लगभग 300 से ज़ादा NGOs काम करते हैं जो इसी role पर काम कर रहे हैं, इसी basis पे काम कर रहे हैं कि वो किस तरह से पूरे world में headed sites को protect कर सकते हैं ये पूरे world में security और peace के लिए काम करती है, UNESCO एक बहुत कमाल के organization है I'm sure students, आपको ये वीडियो बहुत पसंदाया होगा, तो इसी तरह से एक मज़दार तरीके से अपने हर कॉंसेट को क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए P.U.Stack app जहां आपके लिए और भी कई सारे options हैं जैसे कि आपके लिए sample papers है, backing size solutions, tip videos and much more So what are you waiting for? Download the app now